Hello students, welcome to our channel. तो आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है द रूल ऑफ थ्री। तो ये टॉपिक वेरिएशन के चैप्टर के साथ थोड़ा सा कनेक्टेड है। मतलब अगर मैं ये टॉपिक अच्छे से समझाना चाहूँ तो मुझे वेरिएशंस के कुछ हिस्से उठे वहाँ पर यूज़ करने पड़ेंगे। तो अगर आप लोगों ने हमारे वेरिएशन वाला वीडियो नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाके प्लीज़ एक बार देख लीजिएगा, तो आपको ये वीडियो समझने में बहुत आसानी होगी। फिर भी मैं आपको वेरिएशन वेरिएशन जो है वो तीन तरह के होते हैं, जैसे डायरेक्ट वेरिएशन, इन्वर्स वेरिएशन और जॉइंट वेरिएशन। तो डायरेक्ट वेरिएशन ये हुआ अगर दो टॉपिक के बीच में एकदम कॉमन रिलेशनशिप रहे, जैसे कि सपोज एक्स एक टॉपिक है, तो अगर एक्स का नंबर इंक्रीज़ होता है तो वाई भी उसके साथ इंक्रीज़ होगा, अगर एक्स डिक्रीज़ होता है तो वाई भी डिक्रीज़ होगा। अगर लेकिन इन्वर्स वेरिएशन में अगर एक्स ज़्यादा होता है तो वाई उसके ऑपोजिट कमते रहता है। इसका मतलब ये x proportional to one by y होगा। और जैन जॉइंट वेरिएशन तो दो वेरिएशंस को एक साथ मिला के। तो चलिए शुरू करते हैं पहले। तो रूल ऑफ थ्री में हम लोग पहले इसके बारे में कुछ जानेंगे। तो मैंने तो आपको पहले बता ही दिया कि वेरिएशन से आएगा, और बाकी इसके अबाउट में जो है यहाँ पर हमें ये चीज़ जान लेना पड़ेगा, रेशियो का साइन। ये रेशियो का साइन है। तो रेशियो जो है, अगर कोई फ्रैक्शन है टू बाई थ्री, तो अगर हम लोग इसे रेशियो में लिखना चाहें तो वो हो जाएगा टू इज टू थ्री, यही है रेशियो। और इसके बाद चलिए अब हम लोग मैथ करते हैं। और हाँ, डबल इज टू, इसे हम लोग इज टू कहते हैं। तो अगर डबल इज टू रहा तो इसका मतलब हुआ इक्वल्स टू, मतलब two by three double is to four by three, मतलब कि यहाँ पर ये जो था ये इक्वल्स टू होगा। तो चलिए अब मैथ्स शुरू करते हैं। और हाँ, डायरेक्ट वेरिएशन में सिर्फ मतलब डायरेक्ट वेरिएशन और इन्वर्स वेरिएशन ही द रूल ऑफ थ्री में यूज़ होगा, यहाँ पर जॉइंट वेरिएशन का कोई काम नहीं है। तो पहला मैथ हम लोग शुरू करते हैं। If 36 acre field needs 5 tractor then 45 acre needs how many tractor. तो हम लोग दो कॉलम बना लेते हैं, जैसे एक होगा फील्ड जो पहला हो गया 36 और एक 45 एकड़, तो और दूसरा हो जाएगा हमारा ट्रैक्टर जो पहला हो गया 5 और दूसरा हमें निकालना है। तो हम लोग जो निकालना है।
चीज़ एज्यूम कर सकते सपोज़ ट्रैक्टर है तो मैंने यहाँ पर टी टू दिया मतलब टी वन हमारे पास पहले से ही एक है। तो अब देखते हैं यहाँ पर कौन सा वेरिएशन का हम लोगों को मिलेगा। तो अगर फील्ड ज़्यादा हुआ तो ट्रैक तो यहाँ पर फील्ड जैसे इंक्रीज़ होता है ट्रैक्टर्स भी ज़्यादा लगते हैं। जैसे थर्टी सिक्स एकड़ के लिए अगर पाँच ट्रैक्टर्स लगेंगे तो अगर फील्ड ज़्यादा हो गया फोर्टी फाइव एकड़ तो ऑब्वियसली ज़्यादा ट्रैक्टर्स लगेंगे। तो यहाँ पर दोनों एक साथ इंक्रीज़ हो रहे हैं, मतलब इनके बीच में जो रिलेशन है वो डायरेक्ट वेरिएशन का रिलेशन है, मतलब सिंपल रिलेशन। तो एफ प्रोपोर्शनल टू टी, मतलब यहाँ पर फील्ड को मैंने एफ दिया है और टी को ट्रैक्टर। तो यहाँ पर वेरिएशन का ये प्रोपोर्शन उठ के एक कांस्टेंट टर्म आएगा। अगर आप लोगों को कांस्टेंट टर्म का मतलब नहीं समझ आया तो आप लोग मेरे डायरेक्ट वेरिएशन के वीडियो को ज़रूर देखना, इसमें आपको कांस्टेंट टर्म का पूरा अच्छे से समझ हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर एफ वन फील्ड को, इसको एफ वन और इसको टी वन और इसको एफ टू और इसको टी टू एज्यूम कर लेते हैं। तो F one by T one is equals to K और दूसरी तरफ F two is equals to T two is equals to K. तो यहाँ पर दोनों के हो गए तो के सेम हो जाएगा मतलब। और हाँ, कांस्टेंट टर्म को मैंने सी नहीं पकड़ा, बस के लिख, आदत हो गया है लिखते लिखते तो इसलिए के लिख लिया। तो और हाँ, अगर आप लोग जब मैथ करेंगे तो के को ब्रैकेट में K is equal to constant term constant obviously लिख दीजिएगा, ये एकदम नेसेसरी है। तो और हाँ, ये जो मैंने वेरिएशन का काम किया है ना, ये आपको एग्ज़ाम में दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये मैंने आप लोगों को सिर्फ समझाने के लिए ये वेरिएशन का काम किया है। तो यहाँ पर हमारा हो गया F one by T one is equals to F two by T two. तो ये हो जाएगा F one is to T one double is to F two is to T two. और इसके बाद हम लोगों को हमारा यही है रूल ऑफ थ्री का यही है इसका फॉर्मूला। तो उसके बाद फॉर्मूला के बाद हमें फिर इस लाइन को लिखना पड़ेगा F one by T one is equal to F two by T two. तो हम लोग यहाँ पर सिर्फ टी टू नहीं जानते, तो टी टू को हम लोग इस साइड में लाएंगे ऊपर, और इसके बाद एफ टू के साथ टी वन मल्टीप्लाई करेंगे और टी वन के नीचे एफ वन। तो हमारे पास एफ वन जो है वो है थर्टी सिक्स और एफ टू जो है वो है फोर्टी फाइव और ये है फाइव।
तो यहाँ पर जो आंसर है वो सिक्स पॉइंट टू फाइव आ रहा है। अगर एक्चुअली मैंने यहाँ पर इन नंबर्स को ज़्यादा कैलकुलेट करके नहीं लिया है ना, इसलिए ये नंबर पॉइंट में आ गया। तो ये डेसिमल में कभी नहीं होगा, क्योंकि किसी ट्रैक्टर्स का नंबर कभी डेसिमल में नहीं होता। तो हम लोगों को इस, हम लोग इसको सिक्स ले लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं अब कि फोर्टी फाइव एकड़ फील्ड के लिए ही हमें सिक्स ट्रैक्टर्स लग रहे हैं, मिनिमम सिक्स ट्रैक्टर लग रहे हैं। तो ये बिल्कुल डायरेक्ट वेरिएशन हुआ। तो अगला मैथ हम लेंगे एक इन्वर्स वेरिएशन के साथ। तो ten people do a work in eighteen days, then twelve people do it in how many days. तो हम लोग फिर से कॉलम बनाते हैं। तो अब देखिए, अगर पीपल्स ज़्यादा लगेंगे, ज़्यादा हो जाएंगे तो हमें एक काम करने में सिर्फ कुछ ही दिन लगेंगे। अगर पीपल कम हो गए तो हम लोगों को उसी काम को करने में ज़्यादा दिन लगेंगे। मतलब अगर ये इंक्रीज़ होता है तो ये डिक्रीज़ हो रहा है, तो अगर ये बढ़ता है तो ये कमता है। तो हम लोग, तो ये होगा P proportional to one by D. तो यहाँ पर मैंने फिर से कांस्टेंट टर्म लिया, उसके बाद P one D one is equal to K और यहाँ पर P two D two is equals to K. तो यहाँ पर P one D one is equals to P two D two. तो यहाँ पर हमने पी वन के नीचे पी टू लाया और यहाँ पर डी टू के नीचे डी वन ले गए। तो यहाँ पर जो हमने पहले वाला मैथ किया वहाँ पर ये दोनों एक ही जैसे थे, मतलब यहाँ पर वन था, यहाँ पर भी वन था, यहाँ पर भी टू था, यहाँ पर भी टू था, लेकिन इसके लिए ये ऑपोजिट हो गया। तो हम लोग फिर से वही लाइन लिखते हैं। तो P one by P two is equal to D two by D one. तो हमें निकालना है डी टू। तो ये हम लोगों का हो गया P one D one by P two is equals to D two. तो पी वन डी वन हो गया, पी वन मतलब टेन और डी वन मतलब एटीन, ये हो गया twelve is equal to D two, और डी टू का आंसर हो गया फिफ्टीन डेज। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले एटीन था, उसके बाद अब ये फिफ्टीन हो गया। तो इसका मतलब अगर पीपल्स बढ़ गए तो दिन कम हो गया। बस यही था रूल ऑफ थ्री। इसके बाद हम लोग अगली वीडियो लाएंगे तो वो होगा रूल ऑफ फाइव। यहाँ पर हमने सिर्फ चार तीन नंबर्स हमें दिए गए थे और हमें चौथा नंबर निकालना था। अगली बार हम लोग लाएंगे जो वो होगा वहाँ पर हमें पाँच नंबर दिए जाएंगे और हमें सिर्फ छठा नंबर निकालना होगा। तो हम लोग आपको दो मैथ्स दे रहे हैं करने के लिए, जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर जनाइएगा। तो पहला हो गया if fifteen acre cost thirty thousand rupees then seventy acre cost how much, मतलब ये कीमत है इसकी। और दूसरा है in a camp food is stored for thirty people to eat twenty days, if ten people came and join them then how many days need to complete the food. तो ये टेन है, फिर से लिख देता हूँ जाकि समझ में आ जाए। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और गुड बाय।